नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है Harshit Dwivedi, फिर से स्वागत कर रहा हूं आपका अपनी इस वीडियो में। पार्ट 3 है chapter 7 Class 10th की NCERT Geography की किताब का। पिछली वीडियो में एकदम से अब्रप्टली वीडियो बंद हुई। मैं आपको ये बता रहा था एक्चुअली में जो स्टोरेज मेमोरी थी वो ख़त्म हो गई थी, तो मैंने फाइल्स को दूसरे फोल्डर में ट्रांस मतलब ट्रांसफ़र करके फिर से मैं यहाँ पे वीडियो को बना रहा हूँ। तो मैं आपको पिछली बार बता रहा था कि देखिए गैसेस को और लिक्विड्स को आप एक जगह से दूसरी जगह पहुँचा सकते हो पाइपलाइन के थ्रू, ये तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन सॉलिड्स को भी पहुंचाया जा सकता है। तो कोल को अगर एक जगह से दूसरी जगह आपको पहुंचाना है पाइपलाइन के थ्रू तो पहुंचाया जा सकता है। अभी अगर आप में से किसी ने भी कोल का शेप देखेगा, देखा होगा तो आप बोलोगे ये कैसे पॉसिबल है। बिल्कुल पॉसिबल है दोस्तों। कोल को पल्वराइज करके फाइन पाउडर के फॉर्म में लाइए और उस फाइन पाउडर में थोड़ा सा लिक्विड मिला के उसको स्लरी बना दीजिए। तो कोल को बिल्कुल फाइन पाउडर के टर्म्स में ले आइए और उसके बाद मतलब पूरा तरीके से पीस के, जिसको पल्वराइज्ड कोल बोला जाता है, और इसको हल्का फुल्का एक लिक्विड के साथ मिला के, पानी के साथ मिला के स्लरी बना के आप इसको भी लंबे डिस्टेंसेस तक ट्रांसफर कर सकते हैं। तो सॉलिड को अगर ट्रांसफर करना है तो उसको पल्वराइज करके आप बिल्कुल ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है ना। In fact thermal power plants में जो कोल बर्न होता है ना दोस्तों आपका बॉयलर के अंदर, वो पल्वराइज्ड कोल होता है। कभी भी वो पूरा का पूरा साबुत कोल नहीं डाला जाता बर्न करने के लिए, पल्वराइज्ड कोल को बर्न किया जाता है। थर्मल पावर प्लांट में प्रॉपर प्रोसीजर होता है थर्मल इलेक्ट्रिसिटी को पैदा करने के लिए, और उस कोल की गर्मी से आप पानी को सुपर हीटेड स्टीम में लेके आते हो, वो सुपर हीटेड स्टीम आपकी टरबाइन घुमाती है और बिजली पैदा होती है। चलिए वो एक अलग चीज़ है। अब बात करते हैं कि देखिए जो रिफाइनरीज काम करती हैं, और ये जो रिफाइनरीज जो इनलैंड लोकेशंस में काम करती हैं, जैसे ये बरौनी की रिफाइनरी होगी, मथुरा, पानीपत, ये बिल्कुल कोस्ट के पास तो नहीं है। अब ये जो गैस बेस्ड फर्टिलाइजर प्लांट्स हैं ये कैसे काम कर रहे हैं, ये इसी तरीके से काम कर रहे हैं कि देखिए बरौनी, मथुरा, पानीपत में जो गैस बेस्ड और क्रूड ऑयल की जो अलग-अलग रिफाइनरीज हैं, यहाँ तक जो इनका मेन रॉ मटेरियल है जो कि है नेचुरल गैस या क्रूड ऑयल, वो पहुंचना जरूरी है और वो केवल पाइपलाइन के दम पे पहुंच सकता है। अगर पाइपलाइन इन प्लांट्स तक नहीं पहुंचेगी, इन प्लांट्स को लगाने का कोई मतलब नहीं है। अब पाइपलाइंस की अगर बात की जाए तो पाइपलाइंस को बनाने की जो इनिशियल कॉस्ट आती है वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन एक बार अगर पाइपलाइंस बन गई तो उनको पास रन करने की जो कॉस्ट है वो मिनिमल है। यानी कि पाइपलाइंस को मेंटेन करना महंगा नहीं है, बट इनको बनाना बहुत महंगा है, ठीक है। फिर आगे बात की जाए, इंडिया में 3 इंपॉर्टेंट नेटवर्क्स हैं पाइपलाइन ट्रांसपोर्टेशन के, देखते हैं कौन कौन से। From the oil fields in upper Assam to Kanpur Uttar Pradesh via Guwahati, Barauni and Allahabad. तो ये मान लीजिए इंडिया है, इधर है आपका आसाम, तो आसाम से पहुंचना है आपको कहाँ पे, अलाह कानपुर के लगभग। तो कानपुर से पहले इलाहाबाद आएगा और बीच में आपका गुवाहाटी और बरौनी भी आएगा। तो एक तो ये पाइपलाइन हमारे यहाँ पे इसकी ब्रांचेस जाती हैं Barauni to Haldia via Rajbandh, Rajbandh to Maurigram, Guwahati to Siliguri. Exactly इनको मैप में आपको मैप करने की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का फुल्का आइडिया रखिए, ठीक है, कि हमारे देश में भी पाइपलाइन ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क है जिसके थ्रू क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर किया जा सकता है। आगे आने वाले समय में कोई बहुत आश्चर्य नहीं होगा कि घरों के अंदर नेचुरल गैस के कनेक्शन होंगे। तो आज की डेट में आप खाना कैसे पकाते हो भाई? एलपीजी सिलेंडर आते होंगे आपके घर में, ज़्यादातर केसेस में एलपीजी सिलेंडर आते हैं, बट यूरोपियन कंट्रीज में चीज़ें बदल चुकी हैं। यूरोपियन कंट्रीज में घर के अंदर सीधे सीधे गैस कनेक्शन आता है, और जैसे इलेक्ट्रिसिटी का मीटर होता है वहाँ पे गैस कनेक्शन का एक मीटर लगा हुआ होता है, तो उसमें रिकॉर्ड हो जाता है कि आपने कितनी गैस इस्तेमाल करी और उसके हिसाब से आपको बिल मिल जाता है। इंडिया में भी इस तरीके की टेक्नोलॉजी को लाने की कोशिश की जा रही है। यूरोप जितने तो हम एडवांस्ड है नहीं, थोड़ा समय लगेगा, बट हाँ हमारे यहाँ पे भी ये टेक्नोलॉजी आ जाएगी, देर आएगी बट आएगी ज़रूर, दुरुस्त आएगी। फिर बात करते हैं एक और पाइपलाइन ट्रांसपोर्टेशन का नेटवर्क है, सलाया नाम की जगह है गुजरात में, to Jalandhar in Punjab via Viramgam, Mathura, Delhi and Sonipat. इसकी ब्रांचेस कोयाली गुजरात में भी जाती हैं, चक्षु और दूसरी कुछ जगहों पे जाती हैं। और तीसरी गैस पाइपलाइन जिसके बारे में आपने सबसे ज़्यादा सुना होगा वो है हजीरा। तो हजीरा इन गुजरात से जगदीशपुर इन उत्तर प्रदेश जाएगी वाया विजयपुर इन मध्य प्रदेश। इसकी ब्रांचेस राजस्थान के कोटा में पहुंचती हैं, शाहजहांपुर, बबराला और कुछ और जगह हैं उत्तर प्रदेश में, वहां तक भी पहुंचती हैं। जगहें आपने सुनी भी नहीं होंगी और ज़्यादा सुनने की आपको ज़रूरत है भी नहीं। भाई बबराला जैसी जगह तो मैं खुद ही आज पहली बार सुन रहा हूँ, ठीक है। तो pipeline transportation network is very important for India. अभी के लिए इसकी इंपॉर्टेंस उतनी नहीं दिखती है क्योंकि जो इसके कस्टमर्स हैं वो बड़े-बड़े इंडस्ट्रियल हाउसेस हैं, लेकिन जैसे-जैसे समय बीतेगा, जैसे-जैसे इनकी पेनिट्रेशन घर पे इंडिविजुअल रिटेल लेवल पे बढ़ेगी, तैसे तैसे आपको इनकी इंपॉर्टेंस पता चलती जाएगी। फिर बात करते हैं कि इसकी फाइनली वाटरवेज की। देखिए भैया, इंडिया हमेशा से ही सी ट्रेड के लिए फेमस रहा है, आज से नहीं, एंशिएंट टाइम से इंडिया में सी ट्रेड हो रहा है। जो सीमन है वो तैर के, मतलब कि पहले क्या होता था दोस्तों मैं बताता हूँ, जो ट्रेड होता था उसमें जो, जो ये लोग नाव लेके निकलते थे ना, ये लैंड मास के बगल बगल से निकलते थे। तो पहले मान लीजिए ये इंडिया और इधर अफ्रीका का कोस्ट है, तो ऐसे नहीं जाएंगे, लैंड मास के पास से होते हुए जाएंगे ताकि उनको ज़मीन दिखती रहे। तो अगर शिप को कुछ नुकसान हो तो वो ज़मीन की तरफ आ जाए। बाद में धीरे धीरे जब शिपिंग इंडस्ट्री बड़ी होगी तो वो मिड ओशंस को और ओपन ओशंस को भी ट्रेवर्स करने लगेंगे। तो वाटरवे के मामले में इंडिया पहले से ही वाटरवेज में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व रहा है। इंडियन कॉमर्स और कल्चर ने फल फला फूला है किसके दम पे, वाटर transport के दम पे। वाटर transport इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि जो बल्कि और हैवी टाइप का मटेरियल है उसको वाटर transport के थ्रू ही भेजा जाता है। तो अगर कोयले को इंपोर्ट करना है इंडिया के अंदर, मेटलर्जिकल कोल को इंपोर्ट करना है जिसको कुकिंग कोल भी बोलते हैं, तो वो समुंदर के रास्ते आता है, उसको आप एरोप्लेन से नहीं मंगा सकते। और इंटरनेशनल एरेना में कोई पाइप रेलवे लाइन तो है नहीं, तो अगर आपको अफ्रीकन कंट्री से कोयला मंगाना है या फिर यूएई से नेचुरल गैस या क्रूड ऑयल मंगाना है, तो क्या आपकी कोई रेलवे लाइन है? रेलवे लाइन है नहीं, एरोप्लेन से आप ला नहीं सकते, तो आएगा किससे? शिपों से आएगा। तो जो हैवी और बल्कि गुड्स होते हैं उसके लिए waterways are the best source of transportation. Fuel efficient होते हैं और environmental friendly mode of transport है। इंडिया में अगर आप इनलैंड नेविगेशन की बात करो तो 14,500 किलोमीटर है। अभी बाहर से अगर हमको अपने रिक्वायरमेंट के लिए फ्यूल मंगाना है, बल्कि फ्यूल, तो वो वाटरवे से आएगा। इंडिया के अंदर डोमेस्टिकली अगर आप बात करिए तो 14,500 किलोमीटर लेंथ के इनलैंड वाटरवे हैं, जिसमें से 5,685 नेविगेबल है बाय मैकेनाइज्ड वेसल। आप बोलोगे नेविगेबल का क्या मतलब है? देखिए दोस्तों, जब कोई एक बड़ा शिप लोगों को भर के या सामान को भर के एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रहा है, तो हमको इस बात को इंश्योर करना पड़ेगा कि वो शिप जिन जगहों से निकले वो जगहें इतनी नैरो ना हो कि शिप वहां पे लड़ जाए। फिर जो भी उस शिप का वजन है उस वजन को झेलने की ताकत भी होनी चाहिए। तो अगर पानी की डेप्थ कम है और शिप का भार ज्यादा है तो शिप नीचे बेस से टकरा जाएगा पानी के नीचे, तो पानी की गहराई ज्यादा होनी जरूरी है। इसलिए पूरा का पूरा जो 14,500 किलोमीटर का इनलैंड वाटरवे है वो हम पूरा नहीं यूटिलाइज कर पाते हैं, उसमें से केवल 5,685 नेविगेबल है जिसको इंटरनल ट्रेड के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। तो गुड्स को भी इनके थ्रू लेके जा सकता है और लोगों को भी थ्रू इनके, इनके थ्रू लेके जा सकता है। कुछ वाटरवेज को National Waterways डिक्लेयर कर रखा है हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने। उन वाटरवेज के बारे में अभी बात करते हैं। ये जो आपको नेटवर्क दिख रहा है इस नक्शे में, this is basically the rail network of India. आप चाहो तो इसको आराम से खंगाल सकते हो, कोई जल्दी है नहीं। चलिए अब बात करते हैं किसकी, National Waterways की। अभी के लिए 5 National Waterways के नाम सुनिए। नेशनल वाटरवे 1 गंगा नदी पे इलाहाबाद और हल्दिया के बीच में 1620 किलोमीटर लंबा। फिर ब्रह्मपुत्रा वाटरवे सदिया और धुबरी के बीच में 891 किलोमीटर लंबा नेशनल वाटरवे नंबर 2। फिर तीसरे नंबर पे वाटरवे आता है केरला में, वेस्ट कोस्ट कैनाल बोलते हैं इसको, कोट्टापुरम कोलम उद्योग मंडल और चंपकारा कैनाल 205 किलोमीटर लंबा है ये, इसको नेशनल वाटरवे नंबर 3 भी बोलते हैं। अभी क्या है दोस्तों कि इन वाटरवेज की लोकेशन के लिए आप उन, आपको मैप पे इनकी लोकेशंस को ट्रेस करना पड़ेगा। अब जब मैप की बात कर ही ली है तो मैप खोल ही दिया है आपको। देखिए पहला आपको नेशनल वाटरवे मैं बता रहा हूँ, हल्दिया टू इलाहाबाद 1620 किलोमीटर, यहाँ पे एरो के साथ भी आपको ये नजर आ रहा है काले रंग का। उसके बाद नंबर 2 ब्रह्मपुत्र धुबरी टू सादिया 891 किलोमीटर्स का। जो हल्दिया टू इलाहाबाद वाला था वो उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल को सर्व कर रहा है। जो ये 891 किलोमीटर्स वाला है धुबरी टू साबिया, ये आसाम, वेस्ट बंगाल, अरुणाचल प्रदेश और मेघालय को कवर कर रहा है। देखिए पूरा का पूरा नॉर्थ ईस्ट में छाया हुआ है ये।
उसके बाद बात की जाए National Waterway 3 की, तो आपको वेस्ट कोस्ट पे नजर आ रहा है, इसको वेस्ट कोस्ट कैनाल भी बोलते हैं। कोलम टू कोट्टापुरम, जो मेन स्टेट ये सर्व कर रहा है वो है केरला, 205 किलोमीटर का है। कोलम और कोट्टापुरम भी यहाँ पे आपको नक्शे में नजर आ रहे हैं। National Waterway 4 की बात करिए, काकीनाडा टू पुडुचेरी कितने किलोमीटर का है? 1078 किलोमीटर, ठीक है। काकीनाडा टू पुदुचेरी, ऊपर की तरफ आपको काकीनाडा दिख रहा है और नीचे आते जाइए तो आप कहाँ तक पहुंच रहे हो? पुदुचेरी तक पहुंच रहे हो। ओके, 1078 किलोमीटर। और कौन कौन से स्टेट सर्व कर रहे हैं? Andhra Pradesh, Tamil Nadu, union territory of Puducherry. फिर National Waterway 5 की बात कर लीजिए, ये आपको वेस्ट बंगाल और उड़ीसा के कोस्ट में नजर आ रहा है। 588 किलोमीटर का ब्रह्मानी डेल्टा, ब्रह्मानी नदी के आसपास है। गोयंग खाली टू तालचेर, तो ये जा रहा है आपका गोयंग खाली टू तालचेर, यहाँ पे कहीं गोयंग खाली है और यहाँ पे आपका तालचेर है। 588 किलोमीटर लंबा है, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल में फैला है। और फाइनली बात कर लीजिए National Waterway 6, बराक नदी पे है ये, लखीपुर टू भंगा। अभी ये इन प्रोसेस है, अभी पूरी तरीके से बना नहीं है, 121 किलोमीटर का होगा। आसाम, मिजोरम, मणिपुर और त्रिपुरा कवर होंगे इसमें। तो ये सारे के सारे वाटरवे हैं दोस्तों मैप्स के साथ। यहाँ पे आपको 5 बताए गए, 3 मैंने बता दिया, चौथा कौन सा है? गोदावरी और कृष्णा नदी, काकीनाडा पुडुचेरी में 1078 किलोमीटर का National Waterway 4 दिखा चुका हूं मैं आपका। और जो पांचवा वाला है वो आपका ब्रह्माणी नदी के डेल्टा के पास है, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल में। इसको ईस्ट कोस्ट कैनाल भी कहा जाता है, 588 किलोमीटर का है। आपको याद क्या क्या रखना है, ये जो वाटरवेज हैं ये कौन सी जगह को किस जगह से जोड़ रही हैं। वाटरवे 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, 5 है, ठीक है ना। और कौन से स्टेट्स को ये बेनिफिट कर रही हैं, कितने किलोमीटर ये लंबी है। अगर आप ये कुछ स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन याद रख सको, that is more than enough. अब आगे बात करते हैं, ठीक है। इनके अलावा, इन नेशनल वाटरवेज के अलावा हमारे देश में जो सरकार है उसने और भी इनलैंड वाटरवेज को डेवलप करने की कोशिश की है, जैसे कि Mandovi river in Goa, Zuari river, Cumbarjua, Sundarbans, Barak and back waters of Kerala. ये भी इनलैंड वाटरवे की तरह काम करते हैं, मतलब सामान को एक जगह से दूसरी जगह मतलब ट्रांसफर करते हैं। अगर आप बात करिए इंडिया के ट्रेड की फॉरेन कंट्री के साथ, तो भैया इंडिया का ट्रेड फॉरेन कंट्री से किसके थ्रू होता है? पोर्ट्स के थ्रू होता है। भाई जगह जगह पे पोर्ट बन रखे हैं, मेजर पोर्ट, माइनर पोर्ट, इनके थ्रू होता है। 95% of the country's trade volume is through ports and 68% of value. देखिए दोस्तों, अगर आप इंटरनेशनल ट्रेड की बात करो तो रेलवे ट्रेड तो ना के बराबर है, ठीक है। पाकिस्तान के साथ और बांग्लादेश के साथ हमारे हिस्से होते हैं तो हो सकता है कि इन दो कंट्रीज के साथ हम रेलवे के थ्रू ट्रेड कर पाते, बट अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के साथ तो हमारे रिश्ते बिल्कुल ही नकारा ना के बराबर हैं, और बांग्लादेश से भी रेलवेज के मामले कुछ खास ट्रेड होता नहीं, होता ही नहीं है ना के बराबर समझिए। अब आप सोचिए इंटरनेशनल ट्रेड के केवल दो एवेन्यूज बचे, या तो सी या एयर।
तो या तो प्लेन से जाइए या समुंदर से जाइए। अब आपके लिए ये पता करना कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि अगर आप प्लेन के थ्रू अपना सामान भेजते हो तो वो महंगा पड़ेगा, तो प्लेन से महंगे आइटम्स ही जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जो मुंबई कस्टम्स है ना, मुंबई कस्टम्स में एक कमिश्नरेट आता है जिसका नाम है एपीएफसी, एपीएससी, उसको बोला जाता है एयरपोर्ट स्पेशल कार्गो। आपको पता है ना दोस्तों कि हम लोग डायमंड्स को बहुत हद तक इंपोर्ट भी करते हैं और एक्सपोर्ट भी करते हैं। तो होता ये है दोस्तों कि अब मान लीजिए डायमंड को आप एक्सपोर्ट करते हो इंडिया के बाहर, अभी डायमंड तो हाई वैल्यू चीज़ है, तो छोटी सी चीज़ है, छोटे छोटे से डायमंड करोड़ों के बिकते हैं, तो ऑब्वियस ही बात है इनका वजन बहुत कम है, ये प्लेन के थ्रू जाएंगे और इनकी जो एक्सपोर्ट वैल्यू होगी वो बहुत ज़्यादा होगी। ज़्यादातर केसेस में एयर मोड से जो भी चीज़ एक्सपोर्ट की जाती है वो एक्सपेंसिव होती है, ठीक है ना, और वॉल्यूम में थोड़ी कम होती है। जो बड़े वॉल्यूम की चीज़ें, अब कोयला तो आप भेजोगे नहीं प्लेन के थ्रू, कितना भी इमरजेंसी हो कोयला तो समुंदर से ही जाएगा। तो भैया वॉल्यूम वाइज 95% ऑफ जो कंट्रीज का जो ट्रेड है वो समुंदर के रास्ते जाता है, इन्हीं पोर्ट से, जो मैंने अभी आपको बताया, अभी पोर्ट के बारे में भी बात करेंगे, इंडिया के पोर्ट से। और 68% ऑफ द वैल्यू, मतलब कि ओवरऑल अगर 100 रुपए की चीज़ हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं या इंपोर्ट कर रहे हैं तो उसमें से 68% किसके थ्रू हो रही है, आपकी समुंदर के थ्रू हो रही है। इंडिया की कोस्ट लाइन की बात करिए तो भैया 7,516.6 किलोमीटर लंबी इंडिया की कोस्ट लाइन है, जिसमें 12 मेजर पोर्ट्स हैं और 200 notified non major minor intermediate ports हैं। ये जो 12 मेजर पोर्ट्स हैं ना दोस्तों, ज़्यादातर सेंट्रल गवर्नमेंट की ओनरशिप के अंदर आते हैं, और ये जो 200 नोटिफाइड पोर्ट्स हैं ये स्टेट गवर्नमेंट की या फिर प्राइवेट ओनरशिप के अंदर आते हैं। ये जो 12 मेजर और 200 नोटिफाइड नॉन मेजर पोर्ट्स हैं ये देश के 95% ऑफ द फॉरेन ट्रेड को हैंडल करते हैं। जैसा कि मैंने अभी आपको ऊपर बताया ना कि 95% of the country's trade volume is through ports, तो ये 95% वॉल्यूम की बात हो रही है। ओवरऑल वैल्यू की बात करेंगे तो ये कम होगी, जो कि मैंने अभी आपको बता दिया 68% है। देश की आज़ादी के बाद अगर बात की जाए कि पहला कौन सा मेजर पोर्ट डेवलप किया गया, अच्छा मैं आपको पहले बता दूं, देश की आज़ादी से पहले भी इंडिया में पोर्ट थे, मुंबई पोर्ट, नावा शेवा पहले से ही थे। देश की आज़ादी के बाद कांडला को डेवलप किया गया। जो हमारा एक इंपॉर्टेंट पोर्ट था वो था कराची। अभी आप ये गुजरात के इस तरफ चले जाइए तो पाकिस्तान है, यहाँ कहीं कराची पोर्ट है। अभी कराची पोर्ट तो पाकिस्तान में चला गया, इंडिया में रहा नहीं। इंडिया में मुंबई पोर्ट के ऊपर प्रेशर ना पड़ जाए इसलिए भैया इंडिया में एक पोर्ट बनाया गया जिसको बोला गया कांडला पोर्ट। कच्छ इलाके में बनाए गए इंडिपेंडेंस के बाद, ताकि मुंबई पोर्ट के ऊपर जो प्रेशर है उसको कम किया जा सके। कहीं ना कहीं पाकिस्तान में चला गया था आपका कराची पोर्ट, तो इंडिया में पोर्ट की जरूरत थी तो कौन सा बनाया गया, कांडला पोर्ट। कांडला पोर्ट आज की डेट में बहुत इंपॉर्टेंट मेजर रोल प्ले कर रहा है। इसको दीनदयाल पोर्ट भी कहा जाता है, टाइडल पोर्ट है, यानी जब हाई टाइड होती है तो पानी का लेवल ऊपर हो जाता है, शिप्स अंदर आ जाते हैं और लो टाइड होते होते वो बाहर निकल जाते हैं।
ओके, अब बात करिए ये जो दीनदयाल पोर्ट है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट दोनों की हैंडलिंग करता है। Highly productive greenery and industrial belt stretching from Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, Punjab, Haryana, Rajasthan, Gujarat. मैंने आपको बताया कि गुजरात, महाराष्ट्र ये दोनों इंडस्ट्रियली एडवांस्ड स्टेट्स हैं। इंडस्ट्रियल एक्टिविटी इन स्टेट्स में नो डाउट बहुत ज़्यादा है। तो जो पूरी की पूरी नॉर्थ इंडिया की बेल्ट है, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और गुजरात, इनके जो भी इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स हैं उनका एक्सपोर्ट और इंपोर्ट बहुत हद तक कांडला के थ्रू होता है। आप देखिए ये वेसल इतनी बड़ी है दोस्तों कि ये ट्रक्स अंदर घुस रहे हैं इन कंटेनर्स को लेके, ये ट्रक अंदर जाके इन कंटेनर को ऑफलोड करेंगे और बाहर आ जाएंगे। मुंबई पोर्ट में मतलब इस लेवल पे ये जो आपके बड़े-बड़े शिपिंग लाइन्स हैं ये ऑपरेट करती हैं, जो बड़े-बड़े शिप्स हैं ये ऑपरेट करते हैं। इंडिया की बात की जाए तो इंडिया का जो नावा शेवा पोर्ट है ये बिगेस्ट पोर्ट है, जिसको जवाहरलाल नेहरू पोर्ट भी आप बोलते हो। नेचुरल हार्बर है। अगर आपने कभी इंडिया की कोस्ट लाइन देखी हो तो जो वेस्टर्न कोस्ट लाइन है वो बहुत इंडेंटेड है, और जब कोस्ट लाइन बहुत ज़्यादा इंडेंटेड होती है, इंडेंटेड मतलब कटी पट्टी, ठीक है ना, शार्प टर्न वाली, तो वहाँ पे नेचुरल पोर्ट बहुत बनते हैं। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट भी एक बहुत नेचुरल पोर्ट है। पहले इंडिया में एक मुंबई पोर्ट था, उस मुंबई पोर्ट पे ज़्यादा प्रेशर ना पड़ जाए इसलिए जवाहरलाल नेहरू पोर्ट को बनाया गया। अगर आपसे पूछा जाए कि जवाहरलाल नेहरू पोर्ट को कब स्टैब्लिश किया गया, तो ये स्टैब्लिश किया गया 26 मई 1989, 26 ऑफ मई 1989। इसलिए स्टैब्लिश किया गया था क्योंकि मुंबई पोर्ट पे काम ज़्यादा आ रहा था, उसके अल्टरनेटिव की तरह जवाहरलाल नेहरू पोर्ट को बनाया गया। और कांडला को तो इससे भी पहले बना दिया गया था। तो कांडला से भी पहले मुंबई में कौन सा पोर्ट था, जो ओल्ड पोर्ट है मुंबई का। अगर आप साउथ मुंबई जाते हो, बलार्ड स्टेट वाला इलाका, बलार्ड पियर वाला इलाका, वहां पे जो पोर्ट है वो सबसे पुराना पोर्ट है मुंबई का। बाद में उस पोर्ट के ऊपर प्रेशर कम पड़े तो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट भी बनाया गया। फिर अगर आप गोवा में चले जाइए तो मार्मा गोवा बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट है। इस पोर्ट से आयरन ओर एक्सपोर्ट होता है। 50% ऑफ द इंडिया का जो आयरन ओर एक्सपोर्ट है वो आपका मार्मा गोवा पोर्ट जो कि गोवा में है वहां से होता है। कर्नाटका में एक पोर्ट है जिसकी बोलते हैं आप मैंगलोर पोर्ट। मैंगलोर पोर्ट से आयरन ओर एक्सपोर्ट होता है। कौन सा आयरन ओर? जो कि कुद्रेमुख माइन से माइन किया जाता है। कुद्रेमुख माइंस के बारे में मैंने जब माइनिंग की वीडियोस बता रहा था, आयरन ओर की वीडियोस बता रहा था, तब बात की थी। फिर बात कर लीजिए कोच्चि की। Kochi is in extreme south western port located at the entrance of a lagoon with a natural harbour. तो Kochi extreme south western port है। क्या आपको यहाँ पे कोच्चि की लोकेशन दिख रही है? बिल्कुल ये दिख रही है। तो ये इंडिया का साउदर्न इलाका, ये वेस्टर्न इलाका, और उसके बीच में साउथ वेस्टर्न पोर्ट है आपका कोच्चि। मैं बस आपको लोकेशन दिखा रहा हूं, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है।
तो कोची की लोकेशन हमने देखी, पता होना चाहिए कि कहाँ कहाँ पे पोर्ट्स हैं, अभी आगे भी दिखाए जाएंगे। फिर अगर आप ईस्ट कोस्ट की बात करो इंडिया की, तो जो साउथ ईस्टर्न पोर्ट है वहां पे बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट है तमिलनाडु का टूटीकोरिन, ये भी एक नेचुरल हार्बर है। अभी टूटीकोरिन पोर्ट इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है? क्योंकि टूटीकोरिन के आसपास का जो इलाका है वो इंडस्ट्रियल बेल्ट है तमिलनाडु की, और वहां अच्छे खासे बिजनेसेस हैं, तो जो ट्रेड है वो फ्लोरिश कर रहा है। बहुत अलग अलग प्रकार के कार्गोस हो यहाँ से एक्सपोर्ट किया जाता है और इम्पोर्ट भी किया जाता है। जो ट्रेड है वो नेबरिंग कंट्री जैसे कि श्रीलंका, मालदीव्स के साथ हो रहा है। Okay, Chennai is one of the oldest artificial ports of the country. Chennai एक आर्टिफिशियल पोर्ट है। अगर आप मुंबई के बाद volume of trade and cargo की बात करोगे तो सबसे ज्यादा कहाँ है? चेन्नई में है। विशाखापट्टनम की बात कर लीजिए तो this is the deepest landlocked and well protected port. अब एक बार यहाँ पे वापस आते हैं, टूटीकोरिन दिख रहा है आपको, ये रहा आपका Tuticorin, this is basically Tuticorin and this is Chennai port. ठीक है, ये दोनों पोर्ट याद रखिएगा। और यहाँ पे है पारादीप पोर्ट जो कि उड़ीसा में। तो Paradip, Chennai, Kochi, Tuticorin, these are very important ports दोस्तों। और ये जो पणजी है ना, इसके पास ही है आपका मार्मागोवा पोर्ट जो कि आपका गोवा का इंपॉर्टेंट पोर्ट है। शायद इसके आगे भी एक मैप दे रखा है, एक बार देखते हैं। जी बिल्कुल दे रखा है, मेजर पोर्ट्स ऑफ इंडिया। यहाँ पे आपको नजर आ रहा है कांडला पोर्ट, यहाँ पे आपको नजर आ रहा है जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, यहाँ पे आपको मार्मागोवा पोर्ट नजर आ रहा है, यहाँ न्यू मैंगलोर पोर्ट नजर आ रहा है, इधर नजर आ रहा है आपको कोची पोर्ट, यहाँ पे टूटीकोरिन पोर्ट, इधर चेन्नई पोर्ट, यहाँ विशाखापट्टनम पोर्ट, ऊपर आ जाइए तो पारादीप पोर्ट, इधर हल्दिया पोर्ट, कलकत्ता पोर्ट, तो बड़े सारे पोर्ट आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं। ओके, तो पारादीप पोर्ट कहाँ पे? उड़ीसा में। पारादीप पोर्ट से भी आपका आयरन ओर एक्सपोर्ट हो रहा है। तो तीन इंपॉर्टेंट पोर्ट देखिए जहां से आयरन ओर एक्सपोर्ट होता है। एक कहां से होता है? मार्मागोवा पोर्ट गोवा, ठीक है। दूसरा अगर आप बात करो तो कौन सा मैंने आपको बताया? न्यू मैंगलोर पोर्ट कर्नाटका। और तीसरा मैंने आपको बताया पारादीप पोर्ट आपका उड़ीसा। कोलकाता की बात करिए तो क्या कोलकाता एक किस तरीके का पोर्ट है? तो this is basically a riverine port, एक रिवर पे है ये। ओके, तो भैया कोलकाता पोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता है कोलकाता एक इंडस्ट्रियल इलाका है, तो यहाँ पे काफी अमीर लोग रहते हैं, ट्रेड अच्छा खासा होता है। तो भाई कोलकाता के रीजन को सर्व करने के लिए कोलकाता पोर्ट बनाया गया। एक समय के बाद कोलकाता पोर्ट के ऊपर जब बहुत ज्यादा प्रेशर आया तो भैया कोलकाता पोर्ट के अल्टरनेटिव की तरह हल्दिया पोर्ट बना दिया गया। हल्दिया पोर्ट कोलकाता पोर्ट का एक सब्सिडरी पोर्ट है। क्यों? कि अगर कलकत्ता के ऊपर प्रेशर ज्यादा आ रहा है तो कलकत्ता पोर्ट के कुछ कार्गो को आप हल्दिया पोर्ट की तरफ डाइवर्ट कर दोगे। ये भी एक टाइडल पोर्ट है। टाइडल पोर्ट मतलब कांस्टेंट ड्रेजिंग की जरूरत है हुगली नदी में। देखिए मान लीजिए दोस्तों ये है आपकी नदी इधर, ये है सिरा जहाँ पे आके शिप्स डॉक करते हैं। अभी नीचे की तरफ ये जो डेप्थ है ना पानी की, यहाँ पे धीरे धीरे सेडिमेंट्स जमा होते जाएंगे, से जमा होते जाएंगे, जमा होते जाएंगे। जब सेडिमेंट्स डेप्थ पे जमा होते जाएंगे तो पानी की गहराई कम होती जाएगी। जितनी कम पानी की गहराई होती जाएगी उतने ही बड़े शिप्स यहाँ कम डॉक कर सकते हैं। इसी रेगुलरली ड्रेजिंग मशीन्स के थ्रू जो नीचे सिल्ट का डिपोजिशन हो रहा है ना, इसको उखाड़ के फेंका जाता है। This is basically dredging. जो नेचुरल पोर्ट्स नहीं होते हैं और जो खासकर टाइडल पोर्ट्स होते हैं, तो टाइड्स के साथ साथ बहुत सारे सेडिमेंट्स आते हैं और वो सेडिमेंट इन इलाकों में आके जमा हो जाते हैं, और अगर उनको ड्रेजिंग के थ्रू समय पे नहीं हटाया गया तो भाई बड़े शिप्स यहाँ डॉक नहीं हो पाएंगे। इसलिए आप देखोगे कि हमारे देश के ऐसे बहुत से पोर्ट्स हैं, फॉर एग्जांपल हल्दिया, जहाँ पे रेगुलरली हमको ड्रेजिंग करने की जरूरत पड़ती है ताकि गहराई मेंटेन रहे और बड़े शिप्स यहाँ पे डॉक हो सके। ये एक बड़ा शिप आपको दिख रहा है, टूटीकोरिन पोर्ट पे ओवरसाइज कार्गो चढ़ाया जा रहा है। अगली वीडियो में हम लोग एयरवेज से शुरू करेंगे। Thank you for watching friends, I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। Good bye.